स्वागत है दोस्तों इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे एक नए railway बोर्ड के ट्रांसफ़र के डायरेक्शन के संबंध में। इस लेटर में तीन पाँच दो हज़ार चौबीस का लेटर है, जिसमें लिखा गया है inter railway request transfer hardships being faced by the staff. तीन लेटर का रेफरेंस लिया गया है। ये तीनों लेटर का जो रेफरेंस लिया गया उसमें पहला लेटर है एनओसी के रिवैलिडेशन का जो टाइमलाइन दिया गया था उसके संबंध में, दूसरा mutual transfer के संबंध में, तीसरा ओन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र के टाइमलाइन के संबंध में। mutual transfer के टाइमलाइन के संबंध में मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। आप लोगों की अगर रिक्वेस्ट होगी दोबारा बना दूंगा। बाकी दो लेटर पे भी मैं इस वीक में लेटर एक्सप्लेनेशन अपने हिसाब से बना के अपलोड करता हूँ। फिलहाल ज़्यादा समय आप लोगों का ना लेते हुए इस लेटर के बारे में बात करेंगे। इस लेटर में कहा गया in terms of board letter number E N G two zero two zero oblique T R oblique sixteen dated one ten two zero two zero R B number eighty five oblique two zero two zero, instructions have been issued that N O C issued in the matter of own request transfer by the receiving railway should be valid for a period of six months and if own request transfer of the employees concerned are not affected within this period, the N O C in a such case should be mandatorily, mandatorily यानी मैंडेटरी है, revalidated। यानी क्या है मैंडेटरी कि छः आपका एनओसी आया छः महीने के वैलिडेशन के साथ, अगर आपको रिलीव नहीं किया गया तो पर्सनल डिपार्टमेंट का काम है कि उसे रिवैलिडेट करे। ये अलग बात है कि पर्सनल डिपार्टमेंट आपको ये कहेगा इसमें कहाँ लिखा है कि पर्सनल डिपार्टमेंट करे, लेकिन एक्चुअली ये काम ही पर्सनल डिपार्टमेंट के कंसर्न डीलिंग क्लर्क का है कि जैसे ही अगर रिलीव नहीं किया जा रहा है तो उसे रिवैलिडेट कर ले अगले सिक्स मंथ के लिए, उस लेटर में था। खैर आगे बढ़ते हैं। The employee should be relieved on transfer only after reconfirming the validity of NOC pursuant to a demand raised on the DCJCM. The Ministry of Railways have decided the validity of NOC for transfer may be extended for six months to one year, which should be mandatorily revalidated at the end of its validity. अब देखिए कैसा है कि छः महीने की वैलिडिटी को रिवैलिडेट करने के लिए निश्चित रूप से कहा गया। उसके बाद क्या है कि उसमें एक और चीज़ कहा गया है कि the employee should be relieved on transfer only after reconfirming the validity of NOC. यानी कई बार होता है एनओसी आया, उन्होंने टाइमलाइन में नहीं छोड़ा, उसके बाद आपको छोड़ा गया, रिलीव किया गया, आप वहाँ पहुँचते हैं तो आप अगर उस जोन में चार डिवीज़न है, आपने जिस डिवीज़न के लिए लगाया है, जिस डिवीज़न से एनओसी आया था वहाँ पे वैकेंसी नहीं है, तो आपको ऑप्शंस दिए जाते हैं कि आपने जयपुर के लिए लगाया, जयपुर नहीं मिलेगा भाई साहब, ये बीकानेर है या ये डिवीज़न है, आपको यहाँ जाना है तो जाइए, अन्यथा ऑप्शन नहीं है। बिहार के लिए लगाया, समस्तीपुर ऑप्शन नहीं है, तो चलो भाई आप सोनपुर जाओ या धनबाद जाओ। बिहार के केसेस में बहुत हुआ है कि लोग दानापुर और समस्तीपुर के लिए गए, मिला उनको धनबाद, आइदर वो वहाँ पर रहे या वापस आ गए। बहुत ज़्यादा समस्याएँ। तो जब थोड़ा सा कर्मचारी के यूनियन का भी दबाव दिया गया तो यह ध्यान दिया गया कि छः महीने अगर हो जाता है उस दरमियान में अगर छोड़ा नहीं जा रहा है तो कंपलसरी निश्चित रूप से ये मैंडेटरी होगा कि उससे रिवैलिडेट किया जाए एक साल के लिए, और उसके बाद अगर छः महीने के बाद अगर रिलीव किया भी जा रहा है तो कंसर्न डिवीज़न से रिवैलिडेशन का कंफर्मेशन भी लिया जाए साथ साथ, तब यहाँ से छोड़ा जाए, ताकि कर्मचारी को किसी भी तरह की समस्याओं का सामना ना करना पड़े। इस लेटर के हिसाब से यही कहा गया। चलिए आगे देखते हैं कि इस लेटर के हिसाब से और क्या कहा गया। Besides above, it is reiterated that all transfer may be conducted in time bound manner as advised by board's letter dated एक बारह दो हज़ार तेईस, one twelve two thousand twenty three and twenty six twelve two thousand twenty under reference adherence to these instruction stipulating time bound release of staff, the requirement of validity of NOC would not be required. यानी इन सब के अलावा जो ऊपर में मैंने चर्चा की, इसके अलावा ये कहता है कि इसके अलावा जो प्रॉपरली आप फॉलो कर रहे हो, किसी के प्रोसेस को भेज रहे हो एनओसी के लिए, एनओसी वहाँ से आ जाता है, तो उसके एनओसी के वैलिडिटी की किसी भी प्रकार की आवश्यकता नहीं है। यानी जिसका एनओसी आ गया है, एक्सपायर्ड हो गया है, उसे रिवैलिडेट करिए। रिवैलिडेट करने के बाद, रिकन्फर्म करने के बाद डिवीजन्स, क्योंकि रिवैलिडेशन के लिए भेजिएगा तो रिकन्फर्मेशन वहाँ से मांगेगा ही मांगेगा कि वहाँ से आएगा कि हम उनके पास वैकेंसी बची है या नहीं बची है। तो वहाँ से ही ऑप्शन आएगा कि अगर वहाँ वैकेंसी बची है, रिवैलिडेट हो गया, तो इमीडिएट बेसिस पे रिलीव किया जाए। तो इस संबंध में क्या हो रहा है कि कई डिवीज़न, कई स्टाफ से जिनका पहले से एनओसी आया हुआ था और एक्सपायर हो गया, तो उसके बाद उनसे विलिंगनेस मांग रहे हैं कि वो जाने के इच्छुक हैं कि नहीं, तब उनका एनओसी के लिए रिवैलिडेशन के लिए भेजा जाएगा। यह भी एक तरीके से सही है, क्योंकि कई लोग इतने लंबे प्रोसेस हो जाने के बाद छोड़ देते हैं, इच्छा जाने की इच्छा उनकी ख़त्म हो जाती है कि अब नहीं जाएंगे। कई तरह के सेटलमेंट हो जाते हैं, बच्चे स्कूल में पढ़ने लगते हैं या वो खुद ही सेटल हो जाते हैं तो नहीं जाना चाहते। तो अगर उनके भी एनओसी को प्रोसेस किया जाए और वो बाद में मना करे तो इतने एफर्ट वेस्टेज होते हैं, उनकी जगह पे कोई नया एम्प्लॉय का एनओसी के लिए भेजा जाएगा, वो ज़्यादा बेहतर है। तो इस चीज़ को मैं सही मानता हूँ कि अगर वो नहीं जाना चाहते, पहले विलिंगनेस दे दे तो किसी और एम्प्लॉय एम्प्लॉय का जाएगा, तो विलिंगनेस मांगा जा रहा है। जिन लोगों ने विलिंगनेस दे दी है उनका रिवैलिडेशन के लिए विलिंगनेस दोबारा नहीं मांगा गया है। तो अब जो रिवैलिडेशन के लिए जाएगा, रिवैलिडेट होके आएगा, या इस लेटर के बाद मोस्ट प्रॉब्ली आपके ओन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र या जो भी ट्रांसफ़र के प्रोसेस है वो बहुत ही फास्ट हो जाएंगे, क्योंकि railway बोर्ड से डायरेक्ट इंस्ट्रक्शंस हैं। अब फिर वही बात निकल के आती है, कई लोग इंस्ट्रक्शंस तो आते रहते हैं लेकिन railway फॉलो नहीं करती, करती है। आज भी सबसे बेहतर तरीके का ट्रांसफ़र जोनल लेवल पे, डिविजनल लेवल पे, म्यूचुअल लेवल पे railway जैसी संस्था, स्पाउस ट्रांसफ़र railway जैसी संस्था ही कर रही है।
एसएससी ने अपने आप को पूरा का पूरा स्ट्रिक्ट कर लिया है, हर तरह के कई बैंकिंग के अलग हो गए हैं, स्टेट्स के तो अलग हैं ही, मगर railway अभी भी हर तरह के ट्रांसफ़र को कंसिडर कर रही है। प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं, एम्प्लॉयज़ है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मेंटलिटी है, कई तरह के प्रोसेस में बाबूगिरी है, कई तरह की क्लैरिकल एटीट्यूड्स हैं जिससे कि काम करने में देरी होती है, बट स्टिल railway अपने स्टाफ का ट्रांसफ़र्स कंसीडर करती है बहुत बेहतर तरीके से। तो अगर आपका एनओसी आया हुआ है या एक्सपायर्ड हो गया है तो विलिंगनेस तुरंत दे, आया हुआ है तो थोड़ा सा एक्टिव हो जाए, दो चार बार दस बार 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 जाके कंसर्न स्टाफ से मिले, ऑफिसर्स से मिले, तो मोस्ट प्रोबेबली आने वाले तीन चार महीने के अंदर एक बल्क ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र होने की संभावना है, क्योंकि रिक्रूटमेंट जो बचे हुए हैं उनकी पोस्टिंग दी जाएगी, तो जो पहले से ट्रांसफ़र्स लगा के बैठे हैं उनका भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। हमने पिछले वीडियो में भी जिक्र किया था कि कैसे पाँच साल आठ महीने में ट्रांसफ़र हो गया, इसके अलावा भी और कई लोगों के हुए हैं। तो ये लेटर बहुत ही रामबाण साबित होगा, संजीवनी साबित होगा। जिन्हें ट्रांसफ़र जाना है वो थोड़ा सा एक्टिव हो जाए, थोड़ा सा एफर्ट ज़्यादा लगाए तो ट्रांसफ़र अवश्य हो जाएगा। बाकी जिन दो लेटर का जो तीन लेटर का जिन्होंने रेफरेंस लिया है वो मैं अगले वीडियो में बना करके आपको अपडेट करता हूँ कि आखिर वो तीन लेटर का रेफरेंस क्या है। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए। मैं प्रयास कर रहा हूँ लगातार वीडियो लाने का। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद दोस्तों।